नमस्कार। आजम खान के तबेले से भैंसें क्या चोरी हुई, रामपुर से लेकर लखनऊ तक सरकारी अमला हिल गया था। गायब हुई सात भैंसों को अधिकारी एक एक कर बरामद कर आजम खान के तबेले में वापस ले आए थे, लेकिन इससे पहले ही तीन पुलिसकर्मियों के ऊपर गाज गिर चुकी थी। एक चौकी इंचार्ज और दो कांस्टेबल महज इसलिए सस्पेंड हो गए थे क्योंकि आजम खान की भैंसों को ढूंढने में देरी हुई थी। यह मामला तो आठ साल पुराना है और तब आजम खान अखिलेश सरकार में कैबिनेट मंत्री हुआ करते थे और सरकार में उनका रुतबा भला कौन नहीं जानता। लेकिन आजम खान से ज्यादा बड़ा रुतबा तो फतेहपुर की डीएम साहिबा अपूर्वा दुबे का लगता है, क्योंकि डीएम साहिबा की गाय क्या बीमार हो गई कि सात पशु चिकित्सकों की टीम तैनात कर दी गई। मुख्य पशु चिकित्सा अधिकारी की ओर से बाकायदा इसके आदेश भी जारी हुए। रिजर्व में भी एक पशु चिकित्सक को रखा गया। आदेश को आप स्क्रीन पर पढ़ सकते हैं। यह आदेश सोशल मीडिया पर भी वायरल है और विपक्षी दलों के लोग खूब सवाल खड़े कर रहे हैं, लेकिन आजम खान पर चुटकी लेने वाले आज चुप हैं। डीएम साहिबा के पति भी कानपुर के डीएम हैं, जिनका नाम विशाख जी अय्यर है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार डीएम साहिबा ने कहा है कि उन्हें इस तरह के आदेश के बारे में कोई जानकारी ही नहीं है। यह बात कुछ हजम तो नहीं होती। हाँ, हो सकता है कि मुख्य पशु चिकित्सा अधिकारी ने अपने नंबर डीएम साहिबा की नजरों में बढ़ाने के लिए ऐसा किया हो, लेकिन नंबर भी तो तभी बढ़ेंगे जब डीएम साहिबा को पता होगा कि उनकी गाय के लिए आदेश निकला है। खैर, अब देखना होगा कि डीएम साहिबा इस मामले में क्या कदम उठाती हैं और शासन क्या कदम उठाता है। हालांकि अगर इस तरह की सुविधा हर गाय को मिलने लगे तो बहुत बढ़िया ही रहेगा।